जैसा कि हमें पता है, दीक्षा ऐप में शिक्षक अपना निष्ठा प्रशिक्षण प्राप्त कर रहे हैं। अब निष्ठा मॉड्यूल प्रारंभ करते समय एक मैसेज आता है कि I agree to share my profile detail. जैसे हम दीक्षा ऐप ओपन करते हैं, दीक्षा ऐप के ओपन होने पर इसमें हम कोई नया कोर्स प्रारंभ करते हैं। जैसे हम सामाजिक विज्ञान का शिक्षण शास्त्र इस मॉड्यूल में अपना प्रशिक्षण प्रारंभ करते हैं। जैसे ही हम प्रशिक्षण पर क्लिक करते हैं, एक पॉपअप विंडो ओपन हो जाती है और इसमें एक मैसेज आता है कि I agree to share my profile detail, अर्थात मैं सहमत हूं अपनी डिटेल शेयर करने के लिए। विद द कोर्स एडमिनिस्ट्रेटर, अर्थात जो कोर्स को लॉन्च करने वाले हैं उनके साथ हम अपनी पर्सनल प्रोफाइल डिटेल शेयर करने के लिए सहमत हैं। In accordance with the Diksha terms of use, अर्थात दीक्षा के जो नियम है, जो शर्तें हैं, उनके अनुसार हम अपनी प्रोफाइल डिटेल कोर्स के व्यवस्थापक, कोर्स के लॉन्च करने वालों के साथ शेयर करने के लिए सहमत हैं। तो ये मैसेज में लिखा हुआ है। अब इसमें शिक्षकों के प्रश्न आ रहे थे कि इसमें हम शेयर करें या ना करें। तो इसमें बताना चाहेंगे कि दीक्षा ऐप में आपकी समान सी जानकारी दर्ज है, जैसे आपका नाम है, आपकी संस्था का नाम है, जिले का नाम है, इस प्रकार समान सी जानकारी आपकी प्रोफाइल में दर्ज है। साथ ही आपकी प्रोफाइल में कोर्स आपने किया है उसकी इंफॉर्मेशन होती है, तो इसे शेयर करने में किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसमें मेरा व्यक्तिगत मानना है कि हम अपनी प्रोफाइल को शेयर जरूर करें। जो एम्प्लॉय शेयर नहीं कर रहे हैं वो उनका व्यक्तिगत मत हो सकता है। तो दीक्षा ऐप के किसी मॉड्यूल को प्रारंभ करते समय यदि इस प्रकार का कोई मैसेज आता है तो चेक बॉक्स पर टिक करके हमें शेयर पर क्लिक करके आगे बढ़ जाना है और अपना प्रशिक्षण प्रारंभ कर देना है। तो ये थी दीक्षा ऐप में शिक्षकों की प्रोफाइल शेयर करने के संबंध में जानकारी। वीडियो कैसा लगा कृपया कमेंट्स कर अपने सुझाव जरूर दें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.